हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब? देखिए, हमने पिछली क्लास में क्या देखा था, प्रिपरेशन ऑफ Haloalkanes को हमने बहुत अच्छे से कंप्लीट किया था। सबसे पहले हमने देखा था कि अल्कोहल से कैसे बनाए जाते हैं, उसमें हमने पहली रिएक्शन देखी थी ल्यूकस रिएजेंट की। उसके बाद हमने PCl3 देखा था, PCl5 देखा था। अल्कोहल से अकेले नहीं बन सकता है, एसिड लेना पड़ता है। क्यों लेना पड़ता है, ये वाली बात मैंने आपको मैकेनिज्म से बताई थी कि OH2 हमारा अच्छा लिविंग ग्रुप बन जाता है, OH माइनस बेकार लिविंग ग्रुप होता है। अगली बात हमने हाइड्रोकार्बन से देखी थी। अल्कोहल हमने, हमने एक और बात सीखी थी PCl3 और PCl5, उसमें हमने रेड फास्फोरस और X2 का यूज भी देखा था। हमने SOCl2 की भी रिएक्शन देखी थी, थाइनिल क्लोराइड, और हमने कहा था कि वो बेस्ट रिएक्शन होती है। उसके बाद हम हाइड्रोकार्बन पर गए थे, वहां पर हमने पहली रिएक्शन देखी थी फोटो हेलोजनेशन, जिसमें एल्केन से बनता है एल्किल हैलाइड। उसके बाद हमने देखी थी एल्कीन से, जहां पर हमने देखा था एडिशन रिएक्शन और मार्कोनिकॉफ रूट को साइड में किया था और अपनी सिमिलर मैकेनिज्म देखी थी कार्बोकैटायन के थ्रू। ठीक है, उसके बाद हमने क्या देखा था, हमने ब्रोमीन वाटर टेस्ट देखा था जो कि सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट था। ठीक, उसके बाद हमने फिंकलस्टन रिएक्शन देखी थी जिसमें हमने ये समझा था कि ड्राई एसीटोन को क्यों यूज करते हैं। और फिर उसके बाद हमने देखा था स्वार्ट्स रिएक्शन, जिसमें हमने ट्रांजिशन एलिमेंट के फ्लोरो कंपाउंड से रिएक्शन करवाई थी और हमारा फ्लोरीन जुड़ा था। लेकिन हमने पिछली क्लास में एक भी Haloarenes नहीं बनाया था। क्यों? क्योंकि मैंने आपको बताया था कि Haloarenes इतनी आसानी से प्रिपेयर नहीं हो सकते हैं, because Haloarenes को बनाने के लिए आपको फिनॉल को तोड़ना पड़ेगा, बट फिनॉल इतनी आसानी से OH बॉन्ड नहीं तोड़ता, because उसमें पार्शियल डबल बॉन्ड कैरेक्टर होता है। मैंने आपको रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनाकर भी दिखाए थे। इतनी बात हमने पिछली क्लास में बहुत डिटेल में करी थी। आज हम लेक्चर 3 में क्या पढ़ने वाले हैं, प्रिपरेशन ऑफ Haloarenes. और आपके सामने पहली प्रिपरेशन है from hydrocarbon by electrophilic substitution reaction. तो इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन का मतलब क्या है? इलेक्ट्रोफाइल आएगा और एक किसी चीज को सब्स्टिट्यूट करके और खुद जुड़ जाएगा। ठीक है, इलेक्ट्रोफाइल कौन होगा? ऑब्वियसली हम हेलोअरीन बना रहे हैं तो कोई हेलोजन एटम होगा। ठीक है, तो मतलब हेलोजन आएगा और किसी चीज को सब्स्टिट्यूट कर कर खुद बन जाएगा। हाँ, किसको सब्स्टिट्यूट करेगा? सबसे अच्छा हाइड्रोजन है, हाइड्रोजन को सब्स्टिट्यूट करके खुद जुड़ जाएगा। तो ऐसी रिएक्शन को क्या बोला जाएगा? इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन। ठीक है, तो एक हमने टोलुइन का कंपाउंड लिया। टोलुइन क्या होता है? बेंजीन पर ऊपर CH3 लगा दो तो वो क्या बन जाएगा? टोलुइन। उसकी रिएक्शन हमने किसी भी अपने हेलोजन गैस से करवाई, F2 हो सकता है, Cl2 हो सकता है, Br2, I2, ठीक, बट जनरली F और I नहीं होते। X हमारा क्या होता है? Cl और Br। F क्यों नहीं होता, I क्यों नहीं होता, अभी समझेंगे 2 मिनट बाद। इसकी रिएक्शन मैंने Fe से करवाई। ठीक है, आयरन कौन सा है? आयरन मेरा थर्ड ऑक्सीडेशन स्टेट में है, इसकी जगह हम FeCl3 भी यूज कर सकते हैं। ठीक है, और डार्क में करवाई। लाइट क्यों नहीं ली? लाइट लेते तो हेलोजनेशन, फोटो हेलोजनेशन होने का डर था, रेडिकल फॉर्म हो सकता था। ठीक है, और उससे हमने करवाई तो क्या बना? दो प्रोडक्ट बने, एक तो ऑर्थो हेलोटोलुइन और एक पैरा हेलोटोलुइन। मैंने आपको बताया था किसी एक ग्रुप की रेस्पेक्ट में ये वाली पोजीशन कहलाती है ऑर्थो और ये वाली कहलाती है पैरा। ठीक, तो क्या क्या बना? ऑर्थो हेलोटोलुइन और पैरा हेलोटोलुइन। ठीक है, दो प्रोडक्ट मिले। ऑर्थो और पैरा पर ही क्यों लगा, मेटा पर क्यों नहीं लगा? बिकॉज आपको मालूम होगा कि सी एच थ्री क्या है, इलेक्ट्रॉन रिलीजिंग ग्रुप है, और जब भी इलेक्ट्रॉन रिलीजिंग ग्रुप होता है तो वो ऑर्था, ऑर्थो और पैरा पोजीशन पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी को बढ़ाता है। उसका कोई भी इफेक्ट इलेक्ट्रॉन रिलीजिंग का प्लस आर से या प्लस एच से मेटा पोजीशन पर नहीं आता, केवल प्लस आई से आता है, जो कि बहुत ही वीक इफेक्ट होता है। ठीक है, ठीक, अच्छी बात है। तो इसकी प्रेजेंस में क्या हुआ, हेलोजन हमारा ऑर्थो पोजीशन पर और पैरा पोजीशन पर लग गया। अब ऑर्थो पोजीशन पर और पैरा पोजीशन पर दोनों के ही मेल्टिंग पॉइंट क्या होते हैं, बहुत ही ज्यादा डिफरेंस होता है दोनों में। तो हम दोनों ही प्रोडक्ट को बहुत आसानी से सेपरेट कर सकते हैं। ठीक, मेजर कौन सा बनेगा? मेजर ऑब्वियसली आपका पैरा वाला बनेगा। क्यों? बिकॉज यहां पर सी एच थ्री और एक्स के बीच में हो रहा होगा रिपल्शन, जिसकी वजह से इस मॉलिक्यूल की स्टेबिलिटी हो जाएगी डाउन। लेकिन सी एच थ्री और एक्स यहां पर बहुत दूर दूर हैं, बड़ी तसल्ली से दोनों बैठे हुए हैं। ठीक है, पैरा वाले का मेल्टिंग पॉइंट भी ज्यादा होगा। ठीक है, इसकी बात हम बाद में कर लेंगे मेल्टिंग पॉइंट की, बट मैं अभी आपको थोड़ा सा आइडिया दे दे रहा हूं कि पैरा वाले का मेल्टिंग पॉइंट ज्यादा होता है ऑर्थो वाले से, बिकॉज पैरा वाला हमारा सिमेट्रिकल मॉलिक्यूल होता है। कैसे होता है बाद में देख लेंगे। ठीक है, तो क्या पता चला हमें, ऑर्थो और para derivative can be easily separated due to large difference in their melting point. ठीक, बट अभी मैंने आपको बताया कि फ्लोरीन और आयोडीन को हम यूज नहीं कर सकते हैं इस रिएक्शन में। ऐसा क्यों? बिकॉज फ्लोरीन की रिएक्शन मैंने आपको कल भी बताया था कैसी होती है, बहुत ही ज्यादा फास्ट होती है, बिकॉज हमारा फ्लोरीन बहुत ज्यादा रिएक्टिव होता है। रिएक्टिव क्यों है? बिकॉज जो बॉन्ड बनने जा रहा है वो बहुत ही स्ट्रॉन्ग बॉन्ड है। ठीक, तो इस चक्कर में हमारी बहुत सारी हीट रिलीज होती है, और फ्लोरीन हमारा चूंकि बहुत रिएक्टिव है तो इसलिए वो परवाह नहीं करता कि मैं कहां लग रहा हूं, कितना लग रहा हूं, वो तो हैपाजर्डस वे में अपनी रिएक्शन करता है। ठीक है, हैपाजर्डस वे का मतलब क्या है, बिल्कुल भड़बड़ी में, उसको मतलब नहीं है मैं कहां लगने जा रहा हूं। ठीक, रिएक्टिविटी इतनी फास्ट है कि एफ टू की सिलेक्टिविटी बहुत कम हो जाती है, मतलब वो अपनी पोजीशन को सिलेक्ट नहीं कर पाता कि मैं पैरा पर लगूं, मैं ऑर्थो पर लगूं या मैं मेटा पर लगूं, जहां जगह मिली वहां लग जाता है। तो इसलिए हम फ्लोरो कंपाउंड्स को इस रिएक्शन से नहीं बनाते हैं। ठीक है, आइडो कंपाउंड्स क्यों नहीं बना रहे हो? बिकॉज आयोडीन की जो रिएक्शन होती है वो होती है रिवर्सिबल रिएक्शन।
ठीक, तो जैसे ही आपका I2 बनेगा, मतलब I2 फिर से बन जाएगा HI से इस रिएक्शन में। ठीक है, सपोज आपका I2 से HI बना और फिर से क्या होगा, HI से I2 बन जाएगा। ठीक है, तो इसीलिए हम ऐसी रिएक्शन में क्या करते हैं, एक अलग से ऑक्सीडाइजिंग एजेंट भी डालते हैं जो कि हमारे HI को बनता ही उसको फिर से ऑक्सीडाइज कर दे किसी और चीज में और हमारी रिएक्शन की जो रिवर्सिबिलिटी है वो बिल्कुल खत्म हो जाए। ठीक, तो वो तो हम बाहर से अलग चीजें और डाल रहे हैं ना, मतलब हम अपनी रिएक्शन को थोड़ा सा चेंज कर रहे हैं। तो नॉर्मल रिएक्शन में तो केवल हमारा क्या-क्या यूज होता है, केवल हमारा Cl और Br use होता है। ठीक, तो इस तरीके से कराई जाती है क्या, इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन। अब एक बात दिमाग में आ रही होगी कि यहां पर इलेक्ट्रोफाइल क्या चीज थी, ये तो बताओ। पिछली रिएक्शन में तो हमने देखा था HCl था, HBr था, तो हाइड्रोजन पर पॉजिटिव चार्ज आ रहा था और रिएक्शन मेरी हो रही थी। तो यहां न्यूक्लियोफाइल तो समझ में आता है कि हाँ ठीक है, डबल बॉन्ड हो जाएगा हमारा बेंजीन का, बट इलेक्ट्रोफाइल क्या चीज है? तो इसमें इलेक्ट्रोफाइल होता है आपका ये Cl2 में प्रेजेंट होने वाला या Br2 में प्रेजेंट होने वाला sigma anti bonding orbital. Because आपको पता है चाहे यहां पर Cl2 होगा चाहे यहां पर Br2 होगा, दोनों के बीच में एक सिग्मा बॉन्ड जरूर होगा। और अगर सिग्मा बॉन्ड बॉन्डिंग वाला है तो हर बॉन्डिंग के साथ एक एंटी बॉन्डिंग ऑर्बिटल भी प्रेजेंट होता है। तो इसलिए इस इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन में बेंजीन की जो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी है वो हेलोजन के एंटी बॉन्डिंग ऑर्बिटल में अटैक करती है। ठीक, और वहां से एक मेरा ग्रुप निकल जाता है, यानी कि Cl2 है तो एक Cl निकल जाएगा और एक Cl आकर जुड़ जाएगा। ठीक है, तो इस तरीके से मेरा यहां पर ये इलेक्ट्रोफाइल है और ये मेरा न्यूक्लियोफाइल है। Fe मेरा कैटलिस्ट की तरह वर्क कर रहा है। ठीक है, Fe क्या है, ये मेरा एक लुईस एसिड कैटलिस्ट है। ठीक, तो इतनी बात थी किसकी ही, इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन की। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे हम जैसे ही बढ़े तो हमें क्या मिला, हमें मिली अपनी फॉर्मेशन ऑफ डाइएजोनियम हैलाइड। ये क्या चीज है डाइएजोनियम हैलाइड? तो ये हमारा कोई भी हेलो अरीन नहीं है, बट हेलो अरीन को बनाने के लिए ये बहुत ही अच्छा रिएक्टेंट है। ऐसा क्यों है, जरा देखते हैं। चलो, तो सबसे पहले formation of diazonium halide. Diazonium halide होता क्या है, ठीक है, N2 हमारा क्या कहलाता है, डाइएजोनियम। ठीक है, N2 को क्या बोला जाता है, डाइएजोनियम। ठीक है, तो N2X क्या हो गया हमारा, डाइएजोनियम सॉल्ट हो गया। ठीक, तो मतलब किसी ग्रुप के ऊपर अगर N2 लगा होता तो उसको बोलते हैं क्या, डाइएजोनियम सॉल्ट। ठीक, जरा देखो, when a primary aromatic amine, ठीक है, ये आपका प्राइमरी एरोमेटिक अमीन है, dissolved or suspended in cold aqueous mineral acid is treated with sodium nitrite NaNO2 sodium nitrite, a diazonium salt is formed. क्या कह रहा है कि जब किसी प्राइमरी एरोमेटिक अमीन को डिसॉल्व किया जाता है किसी कोल्ड एक्वस मिनरल एसिड में, दैट इज हमारा HX, ठीक, is treated with sodium nitrite और NaNO2, तो एक डाइएजोनियम सॉल्ट बनता है। मतलब जब किसी प्राइमरी एरोमेटिक अमीन को NaNO2 प्लस HCl ले लो या HBr ले लो, इसके साथ रिएक्शन करवाई जाती है बहुत लो टेम्परेचर पर, दैट इज 0 टू 5 डिग्री सेल्सियस, इसीलिए बोला गया कोल्ड एसिड, ठीक है, बिकॉज 0 से 5 डिग्री सेल्सियस पर तो वो कोल्ड ही होगा। तो क्या बन जाता है, बेंजीन डाइएजोनियम हैलाइड, ठीक, जिसमें N2 पॉजिटिव और X माइनस होता है। और आपको पता होगा ये वाली बात आपने GOC में पढ़ी होगी, N2 is our best leaving group, मतलब one of the best leaving group है हमारा N2। मतलब N2 बना तो उसको निकलने की पड़ी रहती है बिल्कुल, कि मतलब मुझे बस मौका मिले और मैं यहां से भागूं। बड़ा ही अच्छा लीविंग ग्रुप है। कोई भी रिएक्शन प्रिपेयर करवानी है आप N2 लीविंग ग्रुप हो, बहुत तरीके से वो रिएक्शन होती है, ठीक। तो हम इसी का यूज करते हैं आगे की रिएक्शंस करवाने के लिए। कैसे करते हैं, लेट्स सी। तो नेक्स्ट है हमारी सैंडमेयर रिएक्शन। वो क्या होती है? Mixing the solution of freshly prepared diazonium salt with cuprous chloride or cuprous bromide result in the replacement of diazonium group by Cl or Br. ठीक, मतलब आप किसी भी डाइएजोनियम सॉल्ट की रिएक्शन किसके साथ करवाओ, क्यूप्रस हैलाइड के साथ। ठीक, अब वो X हमारा Cl भी हो सकता है, X हमारा Br भी हो सकता है, तो क्या होगा, तुरंत मेरा N2 भागेगा और मेरा X जाकर जुड़ जाएगा और क्या बन जाएगा, एरिल हैलाइड। ठीक है, यहां पर जो रिएक्शन होगी कॉपर के साथ वो किसके साथ होगी, Cl और Br के साथ। अगर हमें I जोड़ना है तो, तो I जोड़ना है तो फिर से कुछ और नया काम करना पड़ेगा। क्या कि आयोडीन की रिएक्शन तो इतनी फास्ट होती है कि आपको उसके लिए क्यूप्रस हैलाइड की भी जरूरत नहीं है। क्या करो, सिंपल Ki के सॉल्यूशन का यूज करो और उसमें बेंजीन डाइएजोनियम सॉल्ट को मिलाओगे तो तुरंत आपका N2 भाग जाएगा और I जुड़ जाएगा। इतनी फास्ट रिएक्शन होती है, आप देख रहे हो रिएक्शन की फास्टेस्ट देखो आप, ठीक है ना, इतनी फास्ट है रिएक्शन कि आप जैसे ही रिएक्ट करवा रहे हो थोड़ा सा आपको शेक करना पड़ रहा है बस, और तुरंत आपका N2 भाग रहा है, because N2 is a very good leaving group. ठीक, आगे बढ़ते हैं और जरा कुछ क्वेश्चंस देखते हैं अब तक जितना पढ़ा है उसके बेस पर। ठीक, जैसे कि सपोज आपके पास एक ये क्वेश्चन है और इसमें रिएक्शन किससे करवाई जा रही है, HBr से। ठीक, तो ये रिएक्शन आप पढ़ चुके हो। जब भी हम HBr की रिएक्शन एल्कीन की प्रेजेंस में करवाते हैं तो क्या बनता है, एडिशन रिएक्शन होती है। एक तरफ H जुड़ता है, एक तरफ Br जुड़ता है।
ठीक, तो अब कहानी क्या आई? कहानी ये आई है कि Br को इधर जोड़ूं या Br को इधर जोड़ूं। ठीक, तो क्या करना पड़ेगा? डबल बॉन्ड को तोड़ो और कार्बोकैटायन बनाओ, और देखो यहां ज्यादा स्टेबल है या फिर यहां पर। ठीक है, तो जब आप यहां पर बनाओगे तो वो बनेगा वन डिग्री कार्बोकैटायन। ठीक है, और जब यहां पर बनाओगे तो वो कैसा बनेगा? टू डिग्री, और प्लस वो बेंजीन रिंग के रेजोनेंस से भी बहुत स्टेबल हो जाएगा, अथा स्टेबल हो जाएगा। तो इसका मतलब कार्बोकैटायन कहां बनेगा? यहां पर। ठीक, तो इसलिए Br कहां पर जुड़ेगा? यहां पर। अब बार बार मैकेनिज्म करने की थोड़ी जरूरत है, अब तो हम सीधे प्रोडक्ट बनाएंगे। ठीक, दूसरी रिएक्शन देखो, सेम कंपाउंड है लेकिन अब मैंने क्या यूज कर लिया? परऑक्साइड। परऑक्साइड के होने से क्या हो जाएगा? अरे याद करो, आपने इलेवेंथ में पढ़ा होगा, जैसे ही परऑक्साइड आता है तो एक रूल लगना शुरू हो जाता है, that is anti Markovnikov rule. मतलब नॉर्मल से जो प्रोडक्ट आना चाहिए था अब वो ना आकर माइनर वाला प्रोडक्ट इस केस में मेजर हो जाता है। ठीक, तो इसमें क्या होगा? इसमें हमारा एक्चुअली में तो Br लगना चाहिए था यहां पर, बट Br कहां पर लगेगा? Br लगेगा मेरा इस जगह। ठीक है, क्यों ऐसा क्यों हुआ? Because इसमें बनता है क्या? H radical, और क्या बनता है? नॉर्मल रेडिकल। ठीक है, तो रेडिकल कहां पर बनेगा स्टेबल? इस जगह पर, और वहां पर जुड़ जाएगा मेरा H radical, और यहां पर तो मेरा H जुड़ गया, तो ये रिएक्शन तो यहां कंप्लीट हो गई, तो Br मेरा कहां जुड़ेगा? इस जगह। ठीक है, तो ये तो हो गई रेडिकल की बात। ठीक है, बट आपको रेडिकल वेडिकल को छोड़ो, गोली मारो आप, आप तो सीधा ये समझो कि जहां पर मार्कोनिकोव रूल से प्रोडक्ट आ रहा हो उस जगह ना बनाकर दूसरी जगह प्रोडक्ट बना देना जहां पर माइनर बनता नॉर्मल केस में। किसकी प्रेजेंस में? परऑक्साइड की प्रेजेंस में। ठीक ठीक, अच्छी बात है। एक और रिएक्शन देखो, क्या एक आपके सामने रिएक्टेंट दे रखा है जिसमें दो अल्कोहल ग्रुप हैं, यहां पर एक ये फिनॉल है और यहां पर ये एक अल्कोहल है। इसकी रिएक्शन HCl के साथ करवाई जा रही है हीट की प्रेजेंस में। क्या होगा? तो मुझे पता है कि यहां पर H पॉजिटिव और Cl माइनस होगा, जैसा कि हमने ये सारी रिएक्शन पिछली क्लास में कर चुके हैं, अब उसका एप्लीकेशन है थोड़े अच्छे एग्जांपल के साथ। तो इस पर ये वाला ऑक्सीजन भी अटैक कर सकता है और इस पर ये वाला भी कर सकता है, बट मैंने आपको बताया था कि ये OH कभी नहीं टूटेगा बिकॉज यहां पर पार्शियल डबल बॉन्ड कैरेक्टर है। ठीक है, तभी तो हमने Haloarenes अलग तरीके से प्रिपेयर करे थे, वरना तो हम डायरेक्ट HCl के साथ कर लेते। तो अब क्या होगा, अब मेरे इस ऑक्सीजन के लोन पेयर इस पर अटैक करेंगे, यहां पर OH2 बनेगा, वो यहां से हट जाएगा, यहां पर कार्बोकैटायन बनेगा और यहां पर जो कार्बोकैटायन बनेगा वो बहुत स्टेबल होगा, यहां पर Cl माइनस अटैक कर देगा और मेरा CH2Cl बन जाएगा।
ठीक, बहुत अच्छी बात है। नेक्स्ट क्या है, Why is SO4 not used during the reaction of alcohol with KI? मैंने आपको KI के साथ रिएक्शन करवाई थी अल्कोहल की, लेकिन मैंने उसमें एसिड को यूज नहीं किया था। ठीक, ऐसा मैंने क्यों किया, आज उसका रीजन देखते हैं। ठीक है, कल मैंने आपको रिएक्शन करवाई थी, तो ऐसा मैंने इसलिए नहीं किया because H two S O four की प्रेजेंस में जो के आई की वजह से एच आई बन रहा है ना, वो क्या होगा, वो मेरा अगेन आई टू में कन्वर्ट हो जाएगा। क्यों? क्योंकि मेरा एच टू एस ओ फोर क्या है, बहुत ही अच्छा ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है। क्यों? क्योंकि मेरा सल्फर मैक्सिमम ऑक्सीडेशन स्टेट में है, प्लस सिक्स में बैठा हुआ है, इससे आगे वो नहीं जा सकता, तो इससे पीछे ही जा सकता है। तो पीछे जा रहा है मतलब अपने आप को रिड्यूस कर रहा है, और अपने आप को रिड्यूस कर रहा है तो उसके कॉस्ट पर किसी दूसरे को ऑक्सीडाइज भी कर रहा होगा, और ऑक्सीडाइज करने के लिए उसके पास कौन है, एच आई, जिसमें आई नेगेटिव है, उसको वो ऑक्सीडाइज कर देता है आई टू में। ठीक, इसलिए हम इस रिएक्शन में एसिड को यूज नहीं करते। मैंने आपके सामने रिएक्शन भी दी है कि के आई पहले मेरा एच टू एस ओ फोर के साथ रिएक्ट करा, उसने बनाया एच आई, और एच आई फिर से मेरा एच टू एस ओ फोर के साथ रिएक्ट करके ऑक्सीडाइज हो गया और उसने बना लिया क्या, आई टू। ठीक, that's why we do not use acid with alcohol in presence of K I. Okay, ऐसे क्वेश्चंस आपसे बोर्ड्स में पूछे जाते हैं या आपके एनसीईआरटी में भी रीजनिंग क्वेश्चन में दे रखे हैं जिनके आंसर अक्सर हमें नहीं समझ में आते, तो ये वाले क्वेश्चन मैंने चुन चुन कर यहां पर निकाल लिए हैं। अब कुछ फिजिकल प्रॉपर्टीज हैं हमारे Haloalkanes और Haloarenes की मिक्स। ठीक है, फिजिकल प्रॉपर्टीज में ज्यादा दिमाग नहीं लगाया जाता, कुछ का रीजन होता है, कुछ रट्टा मारने वाली होती हैं। जैसे for example alkyl halides are colourless when pure, जब वो प्योर होते हैं तो वो कलरलेस होते हैं, लेकिन जब वो ब्रोमाइड्स और आयोडाइड्स बना लेते हैं तो उनमें कलर आ जाते हैं लाइट की प्रेजेंस में। ठीक है, ठीक। Many volatile halogen compounds have sweet smell, उनकी जो स्मेल होती है वो कैसी होती है, स्वीट होती है। ठीक है, मेल्टिंग और बॉइलिंग पॉइंट की बात करें तो लोअर मेम्ब्रेन्स जो होती हैं, मेंबर्स जो होते हैं वो कैसे होते हैं, गैसेस, और जो हायर मेंबर्स होते हैं वो कैसे होते हैं, लिक्विड्स और सॉलिड्स। ठीक है, हमें पता है बिकॉज लोअर मेंबर्स में वंडरवॉल्स फोर्स और हमारा क्या कहते हैं जो मॉलिक्यूलर फोर्सेस होंगे वो कम होंगे और हायर मेम्ब्रेन वो ज्यादा हो जाएंगे। ये वाली बात हम बॉन्डिंग में पढ़ चुके हैं। ठीक, नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट क्या है, alkyl halide have comparatively high melting and boiling point than their respective hydrocarbon because of high dipole dipole and high van der Waals interaction arise due to polarity of halo group.
क्या कह रहा है ये? ये ऐसा बोलना चाह रहा है कि जो एल्किल हैलाइड होते हैं ना, अगर आप उनका कंपैरिजन उनके पर्टिकुलर पेरेंट हाइड्रोकार्बन से करोगे तो उनका मेल्टिंग पॉइंट और बॉइलिंग पॉइंट ज्यादा आएगा। ऐसा क्यों? बिकॉज जो आपके एल्किल हैलाइड्स हैं उनमें क्या है, पोलर बॉन्ड है। पोलर बॉन्ड की वजह से वहां पर डाइपोल मोमेंट क्रिएट हो गया है और उनका जो वॉन्डरवॉल्स इंटरेक्शन है वो हाई हो चुके हैं, जिसकी वजह से क्या होगा, उनके बीच में फोर्सेस ऑफ अट्रैक्शन ज्यादा हो जाएंगे और जिनकी वजह से ज्यादा हीट देनी पड़ेगी मुझे उन इंटरेक्शन को तोड़ने के लिए, उसकी वजह से उनके मेल्टिंग पॉइंट और उनके बॉइलिंग पॉइंट भी बढ़ जाएंगे। ठीक, अगली बात क्या है, As molecule get bigger in size and have more electron, the attractions get stronger. जैसे जैसे मेरा मॉलिक्यूल बड़ा होता जाएगा साइज में, उसमें इलेक्ट्रॉन्स की मात्रा बढ़ती जाएगी और हमारे अट्रैक्शंस स्ट्रॉन्गर होते जाएंगे। इसलिए हमारा आर आई, आर बी आर और आर सी एल और आर एफ के बीच में ये होता है बॉइलिंग पॉइंट का ऑर्डर। बीपी मतलब बॉइलिंग पॉइंट। तो आप इनको कैसे भी समझ सकते हो, बहुत अच्छा काम क्या है, ऐसे समझो कि आर आई में मेरा आयोडीन का साइज हो गया ज्यादा, उसका मास भी हो गया ज्यादा, जिसकी वजह से उसका वंडरवॉल्स फोर्स जो अट्रैक्शन है वो हो गया ज्यादा, जिसकी वजह से उसका मॉलिक्यूलर वेट भी हो गया ज्यादा। ठीक, नेक्स्ट बात क्या है, नेक्स्ट बात है as size of fluorine decrease van der Waals force decrease. जैसे जैसे फ्लोरीन की तरफ जाते जाते साइज डिक्रीज हो रहा है, वैसे वैसे हमारा वैन डर वाल्स फोर्स भी डिक्रीज होता जा रहा है। ठीक, अगली बात क्या है, boiling point is inversely proportional to branching. ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। जैसे फॉर एग्जाम्पल आपके सामने ये तीन मॉलिक्यूल लिखे हुए हैं, ठीक है, अगर मैं आपसे इसमें बॉइलिंग पॉइंट का ऑर्डर पूछूं तो जरा गौर फरमाइएगा, इसमें कोई भी ब्रांचिंग नहीं है, एक पूरी लॉन्ग चेन है। ठीक है, इसमें क्या है, एक बी आर यहां पर टू पोजीशन पर आ गया, एक ब्रांच मुझे मिल गई। इसमें क्या हुआ, यहां पर दो ब्रांच मिल गई। तो जैसे जैसे ब्रांचिंग बढ़ती जा रही है सेम हाइड्रोकार्बन में, याद रखना कार्बन कितने हैं, एक दो तीन चार, एक दो तीन चार, एक दो तीन चार, और हेलो ग्रुप कौन सा है, B R B R B R. ठीक, अब मैं ये रूल लगाऊंगा क्या कि जैसे जैसे ब्रांचिंग बढ़ेगी वैसे वैसे मेरा बॉइलिंग पॉइंट कम होता जाएगा। ठीक, बिकॉज मेरा सरफेस एरिया भी कम होता जाता है, इसमें सरफेस एरिया ज्यादा है, इसमें सरफेस एरिया कम है। ठीक है, नेक्स्ट प्रॉपर्टी क्या है, पैरा आइसोमर्स जो होते हैं उनका मेल्टिंग और बॉइलिंग पॉइंट सबसे ज्यादा होता है बजाय उनके ऑर्थो और उनके मेटा के कंपैरिजन में। क्यों? क्योंकि मैंने आपको अभी बताया कि वो जो मॉलिक्यूल्स होते हैं वो मेरे सिमेट्रिकल मॉलिक्यूल होते हैं। देखो याद रखना, मेल्टिंग और बॉइलिंग पॉइंट का स्टेबिलिटी से कोई लेना देना नहीं है, ठीक है। आप इनको जबरदस्ती स्टेबिलिटी से मत लगाना, ठीक है। इनका किससे रिलेशन होता है कि इनके बीच में इनका एक तो सबसे ज्यादा मॉलिक्यूलर साइज इनका ज्यादा है, मतलब मॉलिक्यूलर वेट, और दूसरी बात क्या है, इनकी मेन बात होती है इनका क्रिस्टल स्ट्रक्चर वो कैसा है, ठीक है। इनके बीच में आपका जो बॉन्डिंग स्ट्रक्चर है वो कैसा है, या इनकी सिमेट्री कितनी अच्छी है। तो जो आपका पैरा मॉलिक्यूल होता है वो बहुत ज्यादा सिमेट्रिक है, ठीक है। सिमेट्री की वजह से वो हमारे क्रिस्टल लैटिस में बहुत अच्छी से फिट होता है, इसलिए जो पैरा वाला जो मॉलिक्यूल होता है उसका मेल्टिंग और बॉइलिंग पॉइंट सबसे ज्यादा होता है, बजाय उनके ऑर्थो और उनके मेटा के बीच में, ठीक है। ऑर्थो और मेटा के बीच में ऐसा कोई सच कंपैरिजन नहीं है, कुछ भी हो सकता है, ठीक है। लेकिन पैरा का हमेशा हाई होगा, कभी कभार तो ऑर्थो का भी हाई हो जाता है अगर उसमें क्या लग जाती है, उसमें अगर हाइड्रोजन बॉन्डिंग ऐड हो जाती है तो। ये वाला मैंने आपको एक एग्जांपल करवाया था जो मैंने आपको हाइड्रोजन बॉन्डिंग वाली वीडियो बनाई है उसमें, ठीक है। उसमें हमने कौन सा देखा था, पैरानाइट्रोफिनॉल और ऑर्थोनाइट्रोफिनॉल, ठीक। तो वो आप वहां से देख सकते हैं। चलिए अगली बात क्या है, अगली बात है हमारी डेंसिटी। डेंसिटी के बारे में क्या देखना है, ब्रोमो आइडो और पॉलीक्लोरो डेरिवेटिव जो होते हैं हाइड्रोकार्बन के, वो हमारे हैवियर होते हैं वाटर से, ठीक है। जो हमारे ये तीन कंपाउंड आपके सामने लिखे हुए हैं ये हमारे वाटर से हैवियर होते हैं, ठीक। नॉर्मल बात हमें क्या पढ़नी है, हैवियर का मतलब क्या है, अरे भाई उनका मास बढ़ रहा है इसलिए वो हैवियर है। डेंसिटी से मतलब क्या है, डेंसिटी से मतलब है density is equal to mass upon volume, ठीक। तो अगर मास बढ़ रहा है तो डेंसिटी ऑब्वियसली बढ़ेगी। मास हमारा किन किन चीजों से बढ़ सकता है, अगर हमारे नंबर ऑफ कार्बन एटम बढ़ जाए तो हमारा मास बढ़ जाएगा, अगर हमारे नंबर ऑफ हेलोजन एटम बढ़ जाए तो भी हमारा मास बढ़ जाएगा मॉलिक्यूल का, और अगर हमारा mass of halogen atom density बढ़ जाएगी, ठीक है। तो डेंसिटी हमारी तीन चीजों पर डिपेंड करती है और तीनों के ही डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, ठीक। तो इस तरीके से यहां पर देखो आयोडीन है या ब्रोमीन है या क्लोरीन है, आयोडीन का मास सबसे ज्यादा, फिर ब्रोमीन का, फिर क्लोरीन का, तो इसलिए इस वाले की डेंसिटी सबसे ज्यादा, फिर इसकी और फिर इसकी। यहां पर क्या हुआ, यहां पर मेरे क्लोरीन के नंबर बढ़ गए, यहां पर चार क्लोरीन है, यहां पर तीन क्लोरीन है, यहां पर दो क्लोरीन है, तो यहां पर इसकी डेंसिटी सबसे ज्यादा, फिर इसकी, फिर इसकी, ठीक है। अगर हम बात करें सॉल्युबिलिटी की, तो जरा गौर फरमाइए, सॉल्युबिलिटी का मैंने आपको कंसेप्ट बहुत बार समझा चुका हूं, क्या कि लाइक डिसॉल्व लाइक, इसका मतलब क्या है कि पोलर मेरा पोलर सॉल्वेंट में डिसॉल्व होगा और नॉन पोलर सॉल्यूट मेरा नॉन पोलर सॉल्वेंट में डिसॉल्व होगा। तो हेलो एल्केन कैसे हैं, वैसे तो उसमें हमारा जो हाइड्रोकार्बन वाला पार्ट है वो बहुत ज्यादा है, लेकिन हेलोजन आने की वजह से वो थोड़े से पोलर हो चुके हैं, ठीक है, दे आर स्लाइटली पोलर। तो स्लाइटली पोलर होने की वजह से क्या होते हैं, वो स्लाइटली ही डिसॉल्व होते हैं, किसमें, पोलर कंपाउंड्स में, ठीक। तो अगर वाटर ले लूं, अल्कोहल ले लूं या कोई और मेरा पोलर कंपाउंड ले लूंगा तो मेरे उसमें हेलो एल्केन्स और Haloarenes बहुत ही नाम मात्र के सॉल्यूबल होंगे, लेकिन अगर मैं कोई नॉन पोलर सॉल्वेंट लूंगा तो उसमें मेरे बहुत अच्छी तादाद में इनकी सॉल्युबिलिटी होगी, ठीक है।
तो इस तरीके से हम अपने कंपाउंड्स की फिजिकल प्रॉपर्टी को भी डिफाइन कर सकते हैं। तो आज हमने मेन मेन बात क्या पढ़ी, आज हमने इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन देखा, उसके बाद हमने कुछ और रिएक्शन देखी डाइएजोनियम क्लोराइड के साथ सैंडमेयर रिएक्शन देखी, उसके बाद हमने क्लोराइड की भी देखी और आयोडाइड की भी देखी, ब्रोमाइड की भी देखी। उसके बाद हमने कुछ क्वेश्चंस किए, हमने देखा कि एसिड को हम क्यों यूज नहीं करते हैं के आई के साथ अल्कोहल की प्रेजेंस में, और फिर हमने नेक्स्ट बात क्या देखी, फिजिकल प्रॉपर्टीज। अब इसमें क्या बचता है, अब इसमें हमारी बचती हैं क्या, हमारी reactions of haloalkanes and haloarenes, ठीक, उनको हम करेंगे नेक्स्ट क्लास में। आई होप आपको आज का लेक्चर पसंद आया होगा। अगर लेक्चर पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और अच्छे से पढ़िए और अपना ख्याल रखिए।